हेलो एवरीवन, मैं हूं संदीप और आप देख रहे हैं Defacto classes। हम Exercise 6.1 कंप्लीट कर चुके थे, उसके बाद स्टार्ट करते हैं Exercise 6.2, जिसके basic concept मैं आपको करवाऊंगा, जिसमें जो फर्स्ट है वो है continuity on an open interval. अभी तक हमने क्या पढ़ा था, Continuous फंक्शन, फिर आया Continuity एट ए पॉइंट, अब आती है Continuity ऑन एन interval, यानी कि किसी फंक्शन की interval पे Continuity आप कैसे चेक करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं Continuity ऑन एन interval. अब interval भी दो टाइप के होते हैं, एक होता है क्लोज interval, एक होता है ओपन interval. तो स्टार्टिंग में देखते हैं continuity on an open interval, कि ओपन interval पे कोई फंक्शन कॉन्टिन्यूस कब होगा। अब देखिए, a function is said to be continuous on an open interval a b, यानी कि किसी फंक्शन को ओपन interval ए बी पे कंटिन्यूस कब बोला जाएगा, if it is continuous at every point on a b. अगर ये कंटिन्यूस है इस interval के हर एक पॉइंट पे, अगर ये हर एक पॉइंट पे कंटिन्यूस है this means पूरे interval पे कंटिन्यूस है। अगर ये कोई एक ऐसा पॉइंट मिल जाता है interval के अंदर जिस पे ये कंटिन्यूस नहीं होता, this means ये पूरे interval पे कंटिन्यूस नहीं है। देखिए, इसको मैं एक एग्जांपल से समझाता हूँ आपको। यहीं पे एक छोटा सा ग्राफ ड्रॉ कर लेते हैं। अब मान लिया कि ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है और ये पॉइंट ए है, नेक्स्ट पॉइंट बी है। अब देखिए, ये जो पॉइंट ए और बी लिए हैं, ओपन interval का मीनिंग क्या होता है कि यहाँ ए और बी काउंट नहीं होंगे, ए और बी के बीच की वैल्यू काउंट होंगी। This means मान लिया कि ये जो कोई भी फंक्शन है इस टाइप से, उसका ग्राफ हमें गिवन है कि ये ए पॉइंट पे भी डिफाइन नहीं है, बी पॉइंट पे भी डिफाइन नहीं है, लेकिन इनके बीच में हर एक जगह फंक्शन की वैल्यू है। This means अब ए और बी के बीच में जितने भी ये पॉइंट बनते हैं, लेट सपोज मैं C D E F so on, ये बहुत सारे पॉइंट लिख सकता हूँ, यानी कि ए और बी के बीच में जितने भी पॉइंट्स हैं, अगर ये हर एक पॉइंट पे कॉन्टिन्यूस है, this means ये interval पे भी क्या होगा, कॉन्टिन्यूस होगा। अब मान लेते हैं कि लेट सपोज ये कोई पॉइंट है सी और इस पॉइंट पे ये कॉन्टिन्यूस नहीं है, यानी कि सी पॉइंट पे this means यानी कि या तो left hand limit right hand limit के इक्वल नहीं होगी या फिर पॉइंट पे वैल्यू इक्वल नहीं होगी। This means अगर ये सी पे कॉन्टिन्यूस नहीं है तो उस सी पॉइंट पे फंक्शन की डेफिनेशन में यानी कि इसके ग्राफ में क्या है, ब्रेक है, और ग्राफ में ब्रेक है तो ये पूरे interval पे कॉन्टिन्यूस हो ही नहीं सकता। यानी कि interval पे कॉन्टिन्यूस कब होगा, जब ये ईच एंड एवरी पॉइंट पे कॉन्टिन्यूस हो इस interval के बीच वाले पॉइंट जो भी है। उसके बाद देखिए Continuity एंड क्लोज interval. अब क्लोज interval में क्या खास चीज़ है जो ओपन interval में नहीं थी, वो देखिए। A function is said to be continuous on an open interval oh sorry on an close interval a b. अब क्लोज interval ए बी है, this means A point भी काउंट होगा और बी पॉइंट भी काउंट होगा। If it is continuous at every value of x lying between a and b, यानी कि x की हर एक वैल्यू पे कंटिन्यूस हो जो a और b के बीच लाई करती है। और क्या बोल रहे हैं, continuous at the right of point A, और किसके राइट में कंटिन्यूस हो, पॉइंट ए के, and left of point B, और पी बी पॉइंट के लेफ्ट में कंटिन्यूस हो। अब इसमें देखिए, इसको भी एक ग्राफ की हेल्प से समझते हैं। Let us suppose ये वाई एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है। यहाँ से देखिए, अब कोई फंक्शन है, let us suppose ये ए पॉइंट है, नेक्स्ट पॉइंट बी है, और वो फंक्शन इस तरीके से ए और बी दोनों तक डिफाइन है, यानी कि ए पॉइंट पे भी फंक्शन की वैल्यू है और बी पॉइंट पे भी, क्योंकि क्लोज interval है ना, ए पे भी और बी पे भी दोनों पॉइंट काउंट होंगे। अब देखिए सेम वही डेफिनेशन, यानी कि इनके बीच के हर एक पॉइंट पे तो कंटिन्यूस हो, यानी कि ऐसा ना हो कि बीच में कोई पॉइंट यहाँ डी आ गया और उस पर कंटिन्यूस नहीं है, कंटिन्यूस नहीं है, this means उसके ग्राफ में कहीं ना कहीं ब्रेक है। अगर ये डी पॉइंट पे ब्रेक है तो ये पूरे interval पे भी कंटिन्यूस नहीं होगा। अब let us suppose ए और बी के बीच में ये हर एक पॉइंट पे कंटिन्यूस है, लेकिन फिर भी हम ये नहीं बोल सकते कि ये क्लोज interval पे कंटिन्यूस होगा, क्योंकि अब देखिए ए पॉइंट है यहाँ पे, यहाँ से फंक्शन का ग्राफ स्टार्ट होता है। अब ए के लेफ्ट में तो फंक्शन ही डिफाइन नहीं है, यानी कि वहाँ तो हम चेक ही नहीं कर सकते, सीधा बोल सकते हैं कि यहाँ तो डिसकंटिन्यूस है, क्योंकि वहाँ फंक्शन का ग्राफ ही नहीं है। ग्राफ कहाँ पे है, ए से लेके बी पॉइंट तक, यानी कि ए के राइट में भी कंटिन्यूस होना चाहिए, यानी कि ए की राइट हैंड लिमिट भी एग्जिस्ट करती हो। और जो बी पॉइंट है यहाँ बी के लेफ्ट में, यानी कि बी की लेफ्ट हैंड लिमिट भी कंटिन्यूस करते हैं, मतलब बी की लेफ्ट हैंड लिमिट है जो वो भी एग्जिस्ट करती हो। ये ना हो कि वो ए पॉइंट पे ही डिफाइन ना हो और इनके बीच में तो हर जगह कंटिन्यूस हो। ये भी तो हो सकते हैं कि वो ए के राइट में ही कंटिन्यूस नहीं है लेकिन बाकी सारी वैल्यू पे कंटिन्यूस है। This means ये क्लोज interval की डेफिनेशन थी कि limit x approaches to a positive, a positive का मीनिंग ए के राइट में, f of x equal to क्या है, एफ ऑफ ए। यही तो किसकी डेफिनेशन थी, Continuity की। और बी के लेफ्ट में यानी कि limit x approaches to b negative, b negative का मीनिंग है left hand limit, f of x equal to किसके आए, एफ ऑफ बी के आए। तो इस तरीके से ये फंक्शन क्लोज interval पे कंटिन्यूस होगा, यानी कि each and every point lies between a and b and also right limit of a and left left limit of b, इन सभी पे अगर ये कंटिन्यूस है this means वो ए बी क्लोज interval पे क्या होगा, कंटिन्यूस होगा। अब ये Continuity तो हम पढ़ चुके, लेकिन किसी interval पे डिसकंटिन्यूस कब होगा वो देखिए।
एक्स्ट्रा पॉइंट में लिखा है a function is said to be discontinuous on the given interval, यानी कि गिवन interval पे फंक्शन डिसकंटिन्यूस कब होगा। अब एक तो ऑब्वियस सी बात यही है कि अगर वो interval पे कॉन्टिन्यूस नहीं है, this means डिकॉन्टिन्यूस है। If it is discontinuous even at a single point in an interval, अगर वो interval के सिर्फ एक सिंगल पॉइंट पे भी डिसकंटिन्यूस हो जाता है, this means वो पूरे interval पे क्या है, डिसकंटिन्यूस है। अब देखिए यहाँ से मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, ये कोई फंक्शन है, ये एक्स एक्सिस वाई एक्सिस, और फंक्शन का ग्राफ कुछ ऐसा है कि वो ए पॉइंट से लेके और यहाँ बी पॉइंट तक डिफाइन है, लेकिन बीच में एक ऐसा सी पॉइंट है यहाँ पे जहाँ फंक्शन डिसकंटिन्यूस है। डिसकंटिन्यूस है मीन्स ब्रेक इन ग्राफ। अब देखिए, अब मैं बोल रहा हूँ कि ए और बी के बीच में फंक्शन बताइए कॉन्टिन्यूस है कि नहीं। आप क्या करोगे कि इस पॉइंट से चलना स्टार्ट करोगे, पेन रखोगे और यहाँ पे आके आपका पेन रुक जाएगा, यानी कि बीच में आपको क्या मिल गया, गैप। अब गैप आ गया तो आपको पेन उठाना पड़ेगा, और अगर पेन उठा लिया this means वो फंक्शन कंटिन्यूस है ही नहीं, यानी कि ग्राफ में क्या हो गया, ब्रेक। अब ये क्या था, सिर्फ एक सी पॉइंट पे क्या था, डिसकंटिन्यूस था। क्या आप ए और बी के बीच में इसको कंटिन्यूस बोल सकते हो? कभी भी नहीं, क्योंकि हमें एक पॉइंट ऐसा मिल गया जिस पे ये क्या है, डिसकंटिन्यूस है। तो इस तरीके से ये थी हमारी continuity ऑन एन interval. अब उसके बाद देखिए, अब तक जो भी हमने बेसिक चीज़ें पढ़ी हैं मैं उसको एक बार रिवाइज करवा देता हूँ। जो स्टार्टिंग में हमने पढ़ा था, जो फर्स्ट पॉइंट है वो था continuity एट ए पॉइंट। उसके बाद interval आया ओपन क्लोज। अब देखिए एक बार मैं बेसिक क्लियर करवा देता हूँ दोबारा से। बिल्कुल स्टार्टिंग में जब हमने सिक्स चैप्टर स्टार्ट किया था तो फर्स्ट पॉइंट हमारा आया था Continuous फंक्शन, Continuous फंक्शन, जिसकी डेफिनेशन में मैंने आपको बताया था कि एक ऐसा फंक्शन जिसका हम अगर ग्राफ ड्रॉ करें और उसमें कहीं भी ब्रेक ना हो, या फिर उसका ग्राफ ड्रॉ करते टाइम हमें पेन उठाना ना पड़े पेपर से, this means वो क्या है, कंटिन्यूस। उसके बाद सेकंड पॉइंट क्या आया कि continuity at a point, continuity at a point, यानी कि एक पॉइंट पे फंक्शन की continuity कैसे चेक की, एक बार मैं दोबारा से रिपीट करवा देता हूँ। ये y और ये x एक्सिस। अब मान लिया कि ये कोई फंक्शन का ग्राफ है और ये पॉइंट है ए, सिर्फ इस फंक्शन को हमने ए पे continuity चेक करनी है। अब ए पॉइंट पे हम यहाँ से क्या देखते थे भी, एक तो ए पॉइंट पे फंक्शन की कुछ ना कुछ वैल्यू जरूर हो, एग्जिस्ट करती हो। अगर ए पॉइंट पे वैल्यू ही नहीं है this means वहीं पे ब्रेक हो गया। उसके बाद लेफ्ट हैंड लिमिट निकालते थे ए के। लेफ्ट हैंड लिमिट का मीनिंग है स्लाइटली लेस देन ए, यानी कि वो लगभग क्या हो जाता था, ए माइनस जीरो, यानी कि जहां हम एच को क्या अप्रोच करवाते थे, जीरो। और राइट हैंड लिमिट निकालते थे यानी कि स्लाइटली ग्रेटर देन ए, यानी कि ए से थोड़ा सा आगे और ए से जस्ट थोड़ा सा पीछे, यानी कि स्लाइटली बिल्कुल ए के नज़दीक और ए पॉइंट पे। अगर ये तीनों इक्वल आ जाते थे this means वो क्या होता था, पॉइंट पे कंटिन्यूस। बिल्कुल छोटा सा interval चेक करते थे, यानी कि छोटा सा यहाँ पे देखिए बिल्कुल एक पॉइंट के माफी दिख रहा है ये, यानी कि इसको बोलते थे हम Continuity एट ए पॉइंट। यानी कि पॉइंट का मीनिंग ये नहीं कि आप हर जगह उसको कंटिन्यूस दिखा रहे हो, सिर्फ एक पॉइंट का मीनिंग क्या है कि आपने उस पॉइंट पे वैल्यू चेक की और जस्ट स्लाइटली लेस देन यानी कि लेफ्ट हैंड लिमिट निकाली, स्लाइटली ग्रेटर देन यानी कि राइट हैंड लिमिट निकाली। उसके बाद थर्ड पॉइंट आया continuity on the interval, continuity on the interval जो आपने अभी पढ़े हैं, यानी कि ओपन interval क्लोज interval. और उसके बाद फोर्थ पॉइंट था डिसकंटिन्यूटी का, डिसकंटिन्यूटी। अब ये डिसकंटिन्यूटी पॉइंट पे भी थी और interval पे भी है, यानी कि किसी पॉइंट पे फंक्शन कंटिन्यूस नहीं है, this means discontinuous है। किसी interval पे फंक्शन कंटिन्यूस नहीं है, this means वो क्या है, डिसकंटिन्यूस है। अब ये डिसकंटिन्यूटी तो हर जगह थी, यानी कि जो फंक्शन कंटिन्यूस नहीं है तो दूसरा ऑप्शन क्या बचता है, डिसकंटिन्यूस बचेगा ना। इस तरीके से अगर कोई प्लस नहीं, पॉजिटिव नहीं है तो नेगेटिव, इवन नहीं है ओड, यानी कि एक दूसरे के उल्टे होते हैं इस तरीके से। यानी कि डिसकंटिन्यूटी तो हर जगह लाई करेगी, जहाँ Continuity नहीं है वहीं डिसकंटिन्यूटी होगी। तो इस तरीके से ये हमारे मेन मेन पॉइंट थे। आपको डिफरेंस पता हो एक Continuous Function में, Continuity एट ए पॉइंट में और Continuity ऑन द interval में। उसके बाद देखिए प्यारे बच्चों, अब हम Continuous Function से रिलेटेड कुछ Theorems पढ़ेंगे जो Exercise 6.2 में बहुत ज़्यादा काम आने वाली है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ देखिए, some important theorems on continuous function. अब कुछ इंपॉर्टेंट थ्योरम है Continuous Function से रिलेटेड। जो थ्योरम फर्स्ट है वो क्या कहती है, इसको हम ऑलरेडी पढ़ भी चुके हैं Exercise 6.1 में, मैं दोबारा से रिपीट करवा देता हूँ। If f and g are two continuous function, अगर एफ और जी कोई भी दो Continuous Function है on their common domain D, अब उनकी जो कॉमन डोमेन है वो क्या है, डी है, then यानी कि दोनों फंक्शन का एडिशन भी क्या होगा, कंटिन्यूस ऑन डी, अगर वो डी पे कंटिन्यूस है। दोनों फंक्शन की सब्ट्रैक्शन भी क्या होगी, कंटिन्यूस होगी। अगर सी इंटू एफ करे, सी जहाँ कोई भी क्या है रियल नंबर है, तब भी फंक्शन क्या रहेगा, कंटिन्यूस ऑन डी। अब उसके बाद देखिए दोनों फंक्शन की मल्टीप्लाई करें तब भी वो कंटिन्यूस रहेंगे डी पे, और दोनों फंक्शनों को डिवाइड करें कि एफ बाई जी ये कंटिन्यूस रहेगा डी पे अगर जी ऑफ एक्स की value not equal to zero है, क्योंकि अगर जी फंक्शन की वैल्यू जीरो होगी तो ये अनडिफाइंड वैल्यू देगा और उस केस में हम इसकी Continuity नहीं बता सकते, यानी कि फंक्शन की वैल्यू ही नहीं है तो Continuity कैसे बताएंगे इस तरीके से। ये ऑलरेडी मैं Exercise 6.1 में बता भी चुका हूँ, इसके प्रूफ भी दिए थे, पीछे इसको सोल्व भी करवाया था कि ये कैसे होता है। तो ये थे आपके थ्योरम नंबर फर्स्ट। उसके बाद है दो थ्योरम नंबर सेकंड है। थ्योरम नंबर सेकंड देखिए क्या कहती है, every constant function Every constant function is continuous. हर एक कांस्टेंट फंक्शन क्या होता है, कंटिन्यूस होता है। अब इसको प्रूव करने के लिए देखें, let f of x is equal to k be a constant function. F of x is equal to k हमने क्या लिया, constant function where k belongs to real number, यानी कि जहाँ k की वैल्यू कोई भी रियल नंबर हो सकती है, one two three four five so on. अब यहाँ से देखिए, जब हम लिमिट निकालेंगे, लिमिट एक्स अप्रोचेस टू, अगर लेट सपोज इसको ए पॉइंट पे कंटिन्यू Continuity चेक करना है, यानी कि यहाँ लिखेंगे at x is equal to a, यानी कि ए पॉइंट पे अगर आप इसको Continuity इसकी चेक करोगे तो limit x tends to a f of x value क्या आएगी, यानी कि यहाँ क्या है, कांस्टेंट वैल्यू है, वैल्यू हम पुट ही नहीं कर सकते। अब देखिए कोई फंक्शन की वैल्यू फाइव है और मैं वहाँ लिमिट पुट करूँगा तो फंक्शन तो फाइव ही रहेगा ना, यानी कि वहाँ कोई वेरिएबल ही नहीं है वैल्यू पुट करने के लिए। तो यहाँ से वैल्यू क्या आएगी, के आएगी, और एफ ऑफ ए की वैल्यू भी क्या आएगी, के आएगी। एफ ऑफ ए यानी कि एक्स की जगह ए पुट करना है, एक्स यहाँ है ही नहीं, या फिर आप के को ऐसे लिख सकते हो एक्स की पावर जीरो, क्योंकि एक्स की पावर जीरो क्या होता है वन, और वन इंटू के के ही रहेगा, कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। ए की वैल्यू रख लीजिए, यानी कि x की जगह ए रखोगे तब भी वैल्यू क्या आएगी, के, यानी कि लिमिट में भी वैल्यू के और पॉइंट पे भी वैल्यू के। दिस मीन्स फंक्शन क्या होगा, कंटिन्यूस होगा at x equal to a. A क्या होता है, कोई भी आर्बिट्रेरी वैल्यू हो सकती है या फिर कोई भी रियल नंबर हो सकता है, यानी कि जो कांस्टेंट फंक्शन होता है वो हमेशा कंटिन्यूस रहता है। इसको इस तरीके से समझें। अब देखिए कोई फंक्शन है f of x is equal to five, f of x is equal to five. अब यहाँ x की जितनी मर्जी वैल्यू पुट करते जाइए, अब x की जगह कुछ भी वैल्यू पुट करें क्योंकि x तो यहाँ है ही नहीं, फंक्शन की वैल्यू क्या रहेगी, फाइव ही रहेगी, यानी कि ईच एंड एवरी पॉइंट पे फंक्शन क्या है, फाइव। तो ग्राफ इस तरीके से बनेगा उसका, यानी कि कांस्टेंट इस तरीके से, यानी कि कहीं भी कोई ब्रेक नहीं होगा, हर एक पॉइंट पे वैल्यू फाइव। दिस मीन्स जो कांस्टेंट फंक्शन है वो हमेशा क्या रहता है, कंटिन्यूस रहता है। तो ये थी आपकी थ्योरम नंबर टू, बिल्कुल ईजी सी है, बस आपको रिजल्ट याद रखने होते हैं। उसके बाद देखिए जो Theorem नंबर थर्ड है, the identity function is continuous, यानी कि जो आइडेंटिटी फंक्शन है चाहे वो कोई भी हो वो भी क्या होगा, कंटिन्यूस होगा। तो इसको प्रूव करने के लिए देखिए, let f of x is equal to x be a identity function, ये क्या है, आइडेंटिटी फंक्शन।
And a be any real value. A को हमने क्या लिया, कोई भी रियल वैल्यू है। अब देखिए Class 11th में आपने पढ़ा होगा कि आइडेंटिटी फंक्शन की डेफिनेशन क्या होती है। अगर f of x is equal to x यानी कि सिंगल वेरिएबल हो, दिस मीन्स वो क्या रहता है, आइडेंटिटी फंक्शन रहता है। अब इसको कंटिन्यूस प्रूव करेंगे, कोई ए पॉइंट लिया है या यानी कि ए कोई भी रियल वैल्यू हो सकती है। At x is equal to a, at x is equal to a, अगर लिमिट की वैल्यू निकाले, limit x approaches to a f of x, तो वैल्यू क्या होगी, limit x approaches to a, function की वैल्यू क्या है x, और जब x की जगह a पुट करोगे वैल्यू क्या आएगी, a। उसके बाद देखिए f ऑफ ए यानी कि फंक्शन में x की जगह a पुट कर दे तब वैल्यू क्या आ रही है, a। This means limit x approaches to a f of x की वैल्यू किसके इक्वल आई है, f ऑफ ए के, और दोनों की वैल्यू किसके इक्वल है, a के। लास्ट में क्या लिखोगे, hence every identity function, every identity function is continuous. तो इस तरीके से हर एक आइडेंटिटी फंक्शन है जो वो क्या होंगे, कंटिन्यूस होंगे किसी भी रियल वैल्यू के लिए। तो इस तरीके से आप थ्योरम नंबर थर्ड को प्रूव करोगे। उसके बाद देखिए थ्योरम नंबर फोर, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्योरम है, ये जितनी भी थ्योरम्स यहाँ दी गई है Exercise 6.2 के Introduction में, जिसका काफ़ी यूज़ होगा। जो थ्योरम नंबर फोर देखिए क्या कहती है, every polynomial function, every polynomial function is continuous. हर एक पॉलिनोमियल फंक्शन क्या होंगे, कंटिन्यूस होंगे। अब देखिए पॉलिनोमियल फंक्शन को कंटिन्यूस दिखाना है, पॉलिनोमियल लीनियर भी हो सकता है, क्वाड्रेटिक भी हो सकता है, क्यूबिक भी हो सकता है, बाई क्वाड्रेटिक भी हो सकता है, यानी कि सो ऑन डिग्री आगे बढ़ती जा सकती है। यानी कि हम ये नहीं बोल सकते कि सिर्फ हम क्यूबिक को ही प्रूव करें, हम हर एक पॉलिनोमियल को Continuous फंक्शन प्रूव कर रहे हैं। अब देखिए पॉलिनोमियल फंक्शन है तो उसको कुछ ना कुछ एज्यूम करना पड़ेगा। Let f of x is equal to, f of x हमने लिया a naught plus a one x plus a two x square plus a three x cube so on last तक ए एन एक्स की power n is a polynomial function. ये हमने क्या लिया, एक पॉलिनोमियल फंक्शन जहाँ एन की वैल्यू कुछ भी हो सकती है, एन यानी कि power of the variable x. अब इस पॉलिनोमियल फंक्शन को हम कंटिन्यूस प्रूव करेंगे ईच एंड एवरी पॉइंट पे। अब कंटिन्यूस प्रूव करने के लिए हम एक मेथड का यूज़ करने वाले हैं, मैथमेटिकल इंडक्शन, या फिर जो इलेवेंथ के फोर्थ चैप्टर में आपने किया था principle of mathematical induction. We will prove this We will prove this theorem, this theorem by mathematical induction. Mathematical induction से हम इसको प्रूव करेंगे। अब देखिए मैथमेटिकल इंडक्शन क्या कहता था कि सबसे पहले n is equal to one के लिए आप प्रूव कर दीजिए, फिर n is equal to k के लिए आप एज्यूम कर लीजिए और n is equal to k plus one के लिए आप प्रूव कर दीजिए। तो हर एक जगह वो क्या होता था, यानी कि इस तरीके से हम हर एक वैल्यू के लिए उसको प्रूव करते थे मैथमेटिकल इंडक्शन से। इलेवेंथ का फोर्थ चैप्टर याद कीजिए। तो स्टार्टिंग में हम देखते हैं for n is equal to one, n is equal to one. देखिए आप n is equal to zero के लिए भी चेक कर सकते हैं। n is equal to zero यानी कि x to the power zero यानी कि सिर्फ कांस्टेंट वैल्यू बचेगी ए नोट। ए नोट क्या है, कांस्टेंट फंक्शन, जो क्या होगा, कॉन्टिन्यूस होगा एट एवरी पॉइंट, जो अभी मैंने आपको पीछे Theorems में बताया था। तो हम n is equal to one के लिए चेक करते हैं। For n is equal to one function की वैल्यू क्या होगी, a naught plus a one x, यानी कि x की पावर क्या हो, वन हो। अगर x की पावर वन है दिस मीन्स ये क्या हो गया, लीनियर फंक्शन हो गया, a naught plus a one x. अब यहाँ देखिए it is the sum of constant function and multiple of identity function. ये क्या है, ये सम है एक कांस्टेंट फंक्शन का और मल्टीपल ऑफ आइडेंटिटी फंक्शन का। अब कांस्टेंट फंक्शन कौन सा है, ए नोट, यानी कि जहाँ कोई वेरिएबल नहीं है, ये क्या है, अपने आप में एक कांस्टेंट फंक्शन है। अभी x क्या था, x अभी जो हम प्रीवियस फॉर्म में बताया आइडेंटिटी फंक्शन, आइडेंटिटी फंक्शन की किसके साथ मल्टीप्लाई कर दी, सम कांस्टेंट ए वन। अगर आइडेंटिटी फंक्शन कॉन्टिन्यूस है और उसको हम किसी कांस्टेंट से मल्टीप्लाई कर दें, ये अलजेब्रा ऑफ Continuity में भी बताया था, थ्योरम फर्स्ट में भी बताया था कि अगर एफ कंटिन्यूस है तो सी एफ भी कंटिन्यूस होगा। दिस मीन्स ये कांस्टेंट फंक्शन ही आइडेंटिटी फंक्शन का multiple, then it is continuous for all real values, यानी कि ये क्या होंगे, कंटिन्यूस होंगे, यानी कि इन दोनों फंक्शन का सम क्या होगा, कंटिन्यूस होगा हर एक रियल वैल्यू के लिए, क्योंकि फर्स्ट क्या है, identity function, sorry constant function, second क्या है, आइडेंटिटी फंक्शन का मल्टीपल है, जो अभी हमने प्रूव किया है कि वो कंटिन्यूस होंगे। अगर ये दोनों कंटिन्यूस है दिस मीन्स इनका सम भी क्या रहेगा, कंटिन्यूस। यही अलजेब्रा ऑफ Continuity में आपको बताया गया था। उसके बाद देखिए let it will be true For n is equal to k, हम मान लेते हैं कि n is equal to k के लिए ट्रू है। देन कोई function f of x is equal to, अब k तक लेना यानी कि a naught plus a one x plus a two x square so on, last में क्या हो जाएगा ए के और x की power k be a continuous function. ठीक है, ये हमने क्या सपोज किया है, ये अपनी तरफ से सपोज कर लिया कि n is equal to k के लिए ये जो फंक्शन है ये क्या रहेगा, कॉन्टिन्यूस रहेगा। उसके बाद देखिए now we will check it for n is equal to k plus one. अब हम k प्लस वन के लिए चेक करेंगे या फिर प्रूव करेंगे कि ये कॉन्टिन्यूस होगा या फिर नहीं होगा। अब यहाँ से देखिए f ऑफ एक्स की वैल्यू क्या होगी, a naught plus a one x plus a two x square so on last तक चलता जाएगा। अब k प्लस वन यानी कि पावर k प्लस वन जाने के लिए पावर k भी तो आएगी, उसके बाद ही प्लस वन होगा ना। तो यहाँ से ए के एक्स की power k plus a k plus one x की power k plus one be a polynomial function. ये क्या है, पॉलिनोमियल फंक्शन है। ठीक है, अब हमने इसको भी एज्यूम किया है कि ये n equal to k plus one तक ये जो x की पावर k प्लस वन तक जा रही है ये भी क्या है, एक कॉन्टिन्यूस फंक्शन है। अब उसके बाद देखिए यहाँ से देखिए a naught as it is plus, अगर आगे से हर एक टर्म में देखिए x है, यहाँ x की power one two three four so on, यहाँ पावर k हो गई और फिर k प्लस वन हो गई। सभी में से अगर एक पावर हम कम कर दें यानी कि कॉमन ले ले तो यहाँ से वैल्यू क्या बची, ए वन प्लस यहाँ से वैल्यू बची ए टू एक्स प्लस आगे से वैल्यू क्या बचेगी, ए थ्री एक्स स्क्वेयर बच जाएगी। लेकिन सो ऑन लास्ट तक जाइए। अब देखिए a k as it is, x की पावर कितनी बची, के ऑलरेडी यहाँ थी, एक हमने कॉमन ले ली तो के माइनस वन बच गया, यानी कि एक पावर माइनस होगी। उसके बाद plus a k plus one, यहाँ x की पावर के प्लस वन थी तो एक माइनस की तो क्या हो गया, x की पावर के बच गई। अब यहाँ से देखिए, अब इसको हमने कंटिन्यूस मानना था n इक्वल टू के के लिए, तो इसको इक्वेशन फर्स्ट आप एज्यूम कर सकते हैं। ठीक है, कि ये इक्वेशन फर्स्ट है कि ये पॉलिनोमियल फंक्शन कंटिन्यूस होगा। अब देखिए एक जो फंक्शन आया है, एक तो ये कांस्टेंट फंक्शन है प्लस आइडेंटिटी इनटू में ये फंक्शन पॉलिनोमियल फंक्शन है, आइडेंटिटी के साथ मल्टीप्लाई में है, क्योंकि x क्या है, आइडेंटिटी फंक्शन है। आइडेंटिटी फंक्शन के साथ ये मल्टीपल में क्या है, by equation first it is continuous. अब हम ये लिख सकते हैं it is the sum of कांस्टेंट फंक्शन, यानी कि ये constant a naught and sorry plus ही लिख दिया, and multiply of polynomial function with identity function. अब समझ में आई ये चीज़, यानी कि ये जो फंक्शन आया है ये एक तो कांस्टेंट है प्लस में आइडेंटिटी फंक्शन की मल्टीप्लाई हो रखी है एक पॉलिनोमियल फंक्शन से, यानी कि k के लिए हमने इसको क्या माना था, इनकी x की पावर k के लिए। अब ये देखो कांस्टेंट की वैल्यू तो कुछ भी हो सकती है, a one a two so on. X की पावर k के लिए हमने क्या माना था इसको, कंटिन्यूस, यानी कि ये जो ब्रैकेट में लिखा है ये तो क्या हो गया, कंटिन्यूस बाय इक्वेशन फर्स्ट। उसके बाद ए नोट और प्लस एक्स, ये अभी मैंने क्या बताया था, ये क्या होंगे, कंटिन्यूस होंगे, यानी कि कंप्लीट फंक्शन क्या हो जाएगा, continuous. So this is continuous by equation first, यानी कि इक्वेशन फर्स्ट की हेल्प से ये क्या होगा, कंटिन्यूस होगा, क्योंकि a naught always continuous constant function, x always continuous identity function, और आइडेंटिटी फंक्शन की मल्टीप्लाई अगर पॉलिनोमियल के साथ है दिस मीन्स वो भी क्या होगा, कंटिन्यूस होगा, और इसको हमने कंटिन्यूस एज्यूम किया था। तो इस तरीके से आप किसी भी पॉलिनोमियल फंक्शन को कंटिन्यूस प्रूव कर सकते हैं। ये इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, कई बार आ भी सकते हैं कि prove that every polynomial function is continuous. वैसे तो ये सारी Theorems इंपॉर्टेंट है, लेकिन कुछ Theorem ऐसी है जो बिल्कुल ईजी सी। आप देखिए जैसे कांस्टेंट फंक्शन का केस था, आइडेंटिटी फंक्शन का केस था, इतनी भी आसान चीज़ें आपसे नहीं पूछी जाएगी। आप जो भी Theorem मैं आपको पढ़ा रहा हूँ अच्छी तरीके से उसको समझे। हो सकता है कि वीडियो में से अगर आपको 100% समझ में ना आ रहा हो तो साथ में बुक रखें, बुक की भी हेल्प ले कि बुक में ऐसा क्या लिखा है। मैं कई चीज़ें यहाँ शॉर्ट कर देता हूँ, क्योंकि देखिए बुक में एन इक्वल टू जीरो के लिए भी इसको दिखाया गया है। मैंने बता दिया था कि जीरो के लिए आप Continuity चेक कर सकते हैं। मैंने सिर्फ वन के और के प्लस वन के लिए आपको प्रूव कराया है, जैसे इलेवंथ क्लास का फोर्थ चैप्टर में आप करते थे, यानी कि n equal to one, n equal to k के लिए एज्यूम कर लिया और n equal to k plus one के लिए उसको प्रूव कर दिया। तो इस तरीके से आप पॉलिनोमियल फंक्शन को कंटिन्यूस प्रूव कर सकते हैं एट ईच रियल वैल्यूज, यानी कि हर एक रियल वैल्यू पे आप उसको कंटिन्यूस प्रूव करोगे। उसके बाद देखिए प्यारे बच्चों, जो Theorem नंबर फाइव है, Theorem नंबर फाइव क्या कहती है, every rational function is continuous on its domain. अब रेशनल फंक्शन किस टाइप के होते हैं, f of x equal to p of x divide में क्यू ऑफ एक्स, ठीक है। एफ जी भी ले सकते हो, मैंने पी क्यू लिख लिया, जहाँ पे जो क्यू ऑफ एक्स की वैल्यू है वो नॉट इक्वल टू ज़ीरो हो। अब इनको कंटिन्यूस प्रूव करना है। अब इनको कंटिन्यूस प्रूव करने के लिए अगर पी ऑफ एक्स कंटिन्यूस है, जी ऑफ एक्स भी कंटिन्यूस है और जी ऑफ एक्स की value not equal to zero है, दिस मीन्स ये जो कंप्लीट फंक्शन है ये भी क्या होगा, कंटिन्यूस होगा। एक बार इसको आप बुक में से पढ़ लीजिए, ज़्यादा कुछ नहीं, आप खुद से भी इसको प्रूव कर सकते हैं। उसके बाद देखिए जो Theorem नंबर सिक्स है, every cosine function is continuous, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्योरम है। यहाँ से देखिए इसको प्रूव करते हैं। Let f of x equal to cos x, cosine function है तो हमने कोस एक्स मान लिया, be a cosine function and a be any real value, ठीक है, या फिर एनी रियल नंबर, कुछ भी आप लिख सकते हैं। ए हमने क्या लिया, कोई भी रियल नंबर लिया, तो हम इसको प्रूव करेंगे at x at x equal to a पे कि कंटिन्यूस होगा या फिर नहीं होगा। सबसे पहले देखिए left hand limit, left hand limit की वैल्यू निकालेंगे। Limit x approaches to a negative, function की वैल्यू क्या होगी, कोस एक्स। अब उसके बाद पुट करोगे x equal to a minus h where h tends to zero, जहाँ एच किसको टेंड कर रहे हैं, जीरो को। तो नेक्स्ट स्टेप होगा limit h tends to zero, function की वैल्यू क्या है, कोस ऑफ एक्स, एक्स की जगह क्या पुट करोगे, ए माइनस एच। तो यहाँ आगे देखिए limit h tends to zero cos of a minus h, यानी कि ए माइनस बी का फॉर्मूला हो गया। कोस ए माइनस बी किसके इक्वल होता है, cos A cos B plus sine A और साइन बी, यानी कि यहाँ माइनस है तो प्लस हो जाएगा। तो उसके बाद देखिए जब आप एच को जीरो पुट करोगे, साइन जीरो जीरो, तो ये तो क्या हो गया, कंप्लीट जीरो हो गया। उसके बाद देखिए कोस जीरो की वैल्यू क्या आई, वन, और इंटू में ये कोस ए क्या है, तो कॉन्स्टेंट है, ए क्या है, कोई भी रियल नंबर है। दिस मीन्स यहाँ से हमारी वैल्यू क्या आई, कोस ए, क्योंकि कोस एक्स कोस एच की value zero, sine h sorry इसकी वैल्यू वन और साइन एच की वैल्यू जीरो होकर ये सारा क्या हो गया, जीरो हो गया। तो लेफ्ट हैंड लिमिट की वैल्यू आई कोस ए। उसके बाद हम राइट हैंड लिमिट की वैल्यू निकालते हैं। राइट हैंड लिमिट में देखिए limit x approaches to a positive f of x, function की वैल्यू क्या है, limit x approaches to a positive, function की वैल्यू है कोस एक्स। आप पुट करोगे x equal to a plus h, जहाँ पे एच किसको अप्रोच करता है, जीरो को अप्रोच करता है। This means next step limit h approaches to zero, function की वैल्यू क्या है, कोस एक्स, एक्स की जगह क्या आप क्या लिखोगे, ए प्लस एच लिखोगे। नेक्स्ट देखिए limit h approaches to zero cos of a plus b, इसको लिखा जा सकता है cos A cos B minus में साइन ए और साइन बी यानी कि एच। अब जब एच को जीरो पुट करोगे तो कोस जीरो क्या हो गया, वन, साइन जीरो जीरो, यानी कि कंप्लीट टर्म तो अब भी जीरो होगी, तो one into cos A value क्या आई, कोस ए। अब लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट दोनों इक्वल आ चुके हैं, पॉइंट पे वैल्यू निकालते हैं। एफ ऑफ ए की वैल्यू क्या होगी, यानी कि फंक्शन में एक्स की जगह ए पुट करोगे तो ये क्या हो जाएगा, कोस ए। क्या हो गया, कोस ए। तो यहाँ से हम लिखेंगे here left hand limit is equal to right hand limit is equal to क्या है, एफ ऑफ ए, और सभी की वैल्यू क्या आई है, cos A. Thus the cosine function is continuous at every point. ठीक है, ये क्या होगा, कंटिन्यूस होगा हर एक पॉइंट पे। अब ए क्या लिया था, कोई भी रियल वैल्यू ली थी, यानी कि किसी भी रियल वैल्यू पे ये क्या हो जाएगा, कंटिन्यूस हो जाएगा। अब देखिए कोसाइन का केस मैंने यहाँ करवाया कि कोसाइन को हम कंटिन्यूस कैसे प्रूव करें। अब आपके लिए क्वेश्चन है कि आप साइन फंक्शन को f of x is equal to sine x को भी आप कंटिन्यूस प्रूव करें। आपकी थ्योरम में नहीं गिवन है, लेकिन मैं आपको दे रहा हूँ कि f of x is equal to sine x को किसी भी रियल वैल्यू के लिए आपको आपने कंटिन्यूस प्रूव करना है। तो ये आपका होमवर्क भी हो जाता है अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं। जैसे मैंने कोस के लिए प्रूव किया है, ऐसे ही आप साइन के लिए प्रूव करेंगे। उसके बाद देखिए प्यारे बच्चों, थ्योरम नंबर सेवन है मॉडुलस फंक्शन, यानी कि मोड एक्स इज कंटिन्यूस, यानी कि जो मॉडुलस फंक्शन है वो क्या होगा, कंटिन्यूस होगा। तो यहाँ से हम ले लेते हैं लेट कि जो मॉडुलस फंक्शन है वो हमने लिया है mod x and a be any real number. A कोई हमने क्या लिया, रियल नंबर। अब देखिए ए रियल नंबर लिया है और फंक्शन है मोड एक्स। अब मोड वाले क्वेश्चन हम पहले भी कर चुके हैं एक्सरसाइज 6.1 में। अब आप सोच रहे होंगे सर मोड वाले क्वेश्चन तो ऑलरेडी आ चुके हैं, लेकिन ये थ्योरम अब आई है कि मॉडुलस फंक्शन कंटिन्यूस होगा। अब देखिए वहाँ अकेले मॉडुलस फंक्शन नहीं थे, मॉडुलस फंक्शन के साथ में यानी कि प्लस में कुछ फंक्शन था, माइनस में था, डिवाइड में था, इस तरीके से यानी कि कॉम्बिनेशन वाले फंक्शन थे, अकेला मोड फंक्शन नहीं आया। अगर अकेला मोड फंक्शन आया भी है दिस मीन्स वो कंटिन्यूस रहा है उस पॉइंट पे, जिस पॉइंट पे भी वो पूछा गया है। तो यहाँ से देखिए ए हमने कोई रियल नंबर लिया है, तो यहाँ से टोटल तीन केस होंगे। जो केस वन है वो क्या होगा, at a greater than zero, या तो ये हो सकता है कि ए की वैल्यू क्या हो, ग्रेटर देन जीरो। उसके बाद केस टू क्या हो सकता है, at a less than zero, यानी कि हम Continuity चेक करेंगे ए ग्रेटर देन जीरो पे या फिर ए लेस देन जीरो पे। या फिर केस थर्ड क्या हो सकता है, केस थ्री At x equal to zero, sorry a equal to zero है, पॉइंट क्या है ए। यानी कि हमें इन तीनों पे Continuity चेक करनी है। अगर ए की वैल्यू पॉजिटिव रही होगी तो फंक्शन उन पॉइंटों पे कंटिन्यूस है कि नहीं, जैसे पॉजिटिव में 0.1, 0.2, 1, 2, 3 सो ऑन, ये सारी पॉजिटिव वैल्यू यानी कि वन जीरो से और इन्फिनिटी के बीच की जो सारी वैल्यू है सारी क्या है, पॉजिटिव है। इन्फिनिटी को भी काउंट कर लें तो उस पर ये फंक्शन कंटिन्यूस होगा या नहीं होगा। अब देखिए अगर ए की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो है तो फंक्शन की वैल्यू क्या होगी, एफ ऑफ एक्स यानी कि मोड एक्स, यानी कि ये एक्स पॉजिटिव ही रहेगा। 0.1, 0.2, 0.3 सो ऑन 1 2 3 आगे जितनी भी वैल्यूज हैं सारी क्या है पॉजिटिव, तो फंक्शन की वैल्यू क्या है positive, f of x equal to x आ गया। अभी मैंने पिछले थ्योरम में क्या बताया था कि f of x is equal to x कौन सा फंक्शन होता है, आइडेंटिटी फंक्शन। Class 11th में भी आप पढ़ के आए हो। और ये जो आइडेंटिटी फंक्शन है ये ईच एंड एवरी पॉइंट पे क्या रहेगा, कॉन्टिन्यूस रहेगा। यानी कि अगर ए की वैल्यू जीरो है यानी कि ए कोई पॉजिटिव रियल नंबर है तब तो ये फंक्शन पक्का कंटिन्यूस है, इसको तो चेक करने की जरूरत नहीं है, हम पिछले थ्योरमों में पढ़ चुके हैं। अब देखिए अगर ये नेगेटिव है तो फंक्शन की वैल्यू क्या होगी, यानी कि एक्स की वैल्यू नेगेटिव होगी, यानी कि ये क्या हो गया, माइनस एक्स हो गया। अब माइनस एक्स को क्या लिख सकते हो कि माइनस वन इंटू में आइडेंटिटी फंक्शन यानी कि मल्टीपल ऑफ आइडेंटिटी फंक्शन लिख सकते हो, या फिर इसको आप पॉलिनोमियल फंक्शन भी लिख सकते हो। अब ये क्या है, पॉलिनोमियल फंक्शन। अभी हमने प्रूव किया था एक थ्योरम में कि हर एक पॉलिनोमियल फंक्शन क्या होता है, कॉन्टिन्यूस। यानी कि f of x equal to minus x क्या हो गया, ये एक लीनियर पॉलिनोमियल है और कोई भी पॉलिनोमियल फंक्शन हो वो हमेशा क्या रहेगा, कंटिन्यूस रहेगा। तो इस सेकंड केस में भी कंटिन्यूस होगा अगर ए की वैल्यू कोई भी नेगेटिव नंबर है यानी कि नेगेटिव रियल नंबर है, दिस मीन्स वो फंक्शन तब भी कंटिन्यूस रहेगा उस पॉइंट पे। उसके बाद थर्ड केस में अगर ए की वैल्यू जीरो हो जाती है, ए की वैल्यू जीरो हो जाती है तो सबसे पहले हम पॉइंट पे वैल्यू निकालते हैं, यानी कि एफ ऑफ जीरो की वैल्यू या फिर एफ ऑफ ए लिख सकते हो, ए की वैल्यू क्या है जीरो, तो एफ ऑफ जीरो की वैल्यू क्या रहेगी, यानी कि मोड एक्स है, जीरो पुट करोगे तो वैल्यू क्या आ गई जीरो, यानी कि पॉइंट पे वैल्यू क्या आ गई जीरो। उसके बाद हमने लिमिट निकालनी है, हम क्या निकालेंगे, लिमिट। अब लेफ्ट हैंड लिमिट में देखिए, left hand limit, limit x approaches to point की वैल्यू क्या हो गई जीरो, यानी कि जीरो पे देखना है, यानी कि जीरो नेगेटिव, फंक्शन की वैल्यू क्या है मोड एक्स। अब एक्स की जगह आप क्या पुट करेंगे, जीरो माइनस एच, आप डायरेक्ट पुट कर लीजिए, मैं यहाँ डायरेक्ट करवा देता हूँ। Limit एच अप्रोचेज टू क्या हो गया, जीरो, और मोड ऑफ, मोड किसका होगा, जीरो माइनस एच, और जीरो माइनस एच यानी कि माइनस एच का मोड, माइनस एच का मोड निकालोगे तो क्या हो गया, प्लस एच ही आएगा। उसके बाद देखिए right hand limit, right hand limit में limit x approaches to point zero है तो जीरो पॉजिटिव, फंक्शन की वैल्यू मोड एक्स। अब put x is equal to zero plus h, then limit h approaches to zero mod of zero plus h यानी कि प्लस एच का मोड क्या रहेगा, एच ही रहेगा। अब पॉइंट पे देखिए, यहाँ से देखिए left hand limit h I, right hand limit h. अब एच की जगह जीरो पुट करोगे तो ये क्या हो गया, जीरो, और ये भी क्या हो गया, जीरो हो गया। यानी कि कंप्लीट वैल्यू क्या आ रही है, जीरो, लेफ्ट पे भी, राइट पे भी और पॉइंट पे भी। दिस मीन्स यहाँ से देखिए left hand limit is equal to right hand limit is equal to f of zero is equal to क्या आ गया, जीरो। तो ये फंक्शन क्या होगा, कंटिन्यूस। यानी कि ए की वैल्यू अगर जीरो से बड़ी है तब भी हर एक वैल्यू पर कंटिन्यूस, अगर ए की वैल्यू जीरो से छोटी है तब भी कंटिन्यूस, और ए की वैल्यू जीरो है तब भी क्या रहेगा, कंटिन्यूस। अगर ये सिंगल एक मोड फंक्शन है तो ये हमेशा क्या रहेगा, कंटिन्यूस रहेगा। अगर मोड फंक्शन के साथ में कुछ और फंक्शन ऐड कर दिए, जैसे let us suppose f of x is equal to mod x plus three x square divide में x into x plus three, यानी कि बहुत सारे फंक्शन बना सकता है। अब इस केस में क्या है कि हमें डेफिनेशन ब्रेक करनी होती है कि x की वैल्यू जीरो से नेगेटिव है, इस फंक्शन की वैल्यू तो नेगेटिव रहेगी, बाकी फंक्शन की वैल्यू नेगेटिव है या पॉजिटिव है। फिर हम जीरो से बड़ी वैल्यू पे देखते हैं, फिर जीरो पे देखते हैं। इस टाइप से आपने 6.1 में मोड वाले फंक्शनों में डेफिनेशन ब्रेक की थी। अगर सिंगल मोड वाला फंक्शन है, यानी कि अकेला मोड वाला फंक्शन ही है और कोई साथ में कॉम्बिनेशन में नहीं है, तो आप इजीली उसको इस तरीके से भी कर सकते हैं बिना डेफिनेशन ब्रेक किए। उसके बाद देखिए जो Theorem नंबर एट है, Theorem नंबर एट में है एक्सपोनेंशियल फंक्शन, कि एक्सपोनेंशियल फंक्शन है जो वो क्या होगा, Continuous फंक्शन होगा। इसी तरीके से जैसे हमने बाकी सारी Theorems की, इसी तरीके से हम एक्सपोनेंशियल फंक्शन को भी कंटिन्यूस प्रूव करेंगे। तो Theorem नंबर एट देखिए, every exponential function, every exponential function is continuous. क्या होंगे, कंटिन्यूस होंगे। तो यहाँ से देखिए एक्सपोनेंशियल फंक्शन क्या कहते हैं, let f of x equal to e की पावर एक्स, इलेवेंथ में पढ़ा होगा ये कौन सा फंक्शन होता है, exponential function. And A be any real number, और ए क्या है, कोई भी रियल नंबर है। तो इसमें देखिए लेफ्ट हैंड लिमिट निकालते हैं सबसे पहले, limit x approaches to a negative, function की वैल्यू है ई की पावर एक्स। अब पुट करोगे x is equal to a minus h, ठीक है, तो यहाँ से वैल्यू आएगी limit h approaches to zero e की पावर ए माइनस एच हो गया, ई की पावर ए माइनस एच। अब इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, limit h approaches to zero, a minus h है यानी कि ई की पावर ए इंटू में ई की पावर माइनस एच, क्योंकि बेस सेम हो तो पावर ऐड हो जाएगी, दोबारा से वही ए माइनस एच हो जाएगी ई की पावर। अब ई की पावर माइनस एच को क्या लिखा जा सकता है, वन बाय ई की पावर एच लिख सकते हैं। जब आप एच को जीरो पुट करोगे यानी कि ई की पावर जीरो, अब समथिंग की पावर जीरो चाहे कुछ भी हो तो वैल्यू क्या हो जाती है वन, यानी कि ये जो कंप्लीट है ये क्या हो गया वन हो गया, और इनटू में क्या ई की पावर ए कॉन्स्टेंट है तो लेफ्ट हैंड लिमिट की वैल्यू क्या आई ई की पावर ए। इसी तरीके से जो राइट हैंड लिमिट है उसमें आप क्या करोगे, limit h approaches to zero, direct मैं बता रहा हूँ, ई की पावर क्या होगी ए प्लस एच हो जाएगी, क्या हो जाएगी ए प्लस एच। अब same as it is limit h approaches to zero, e की पावर ए प्लस एच को क्या लिखा जा सकता है, ई की पावर ए इंटू में ई की पावर एच। अब बेस सेम है तो यहाँ भी पावर ऐड हो जाएगी, तो यहाँ से देखिए ई की पावर एच यानी कि ई की पावर जीरो, ये क्या हो गया वन, वन इंटू में ई की पावर ए, तो ये क्या हो गया ई की पावर ए। उसके बाद पॉइंट पे वैल्यू निकालनी है, यानी कि एफ ऑफ ए की वैल्यू क्या होगी, एफ ऑफ ए, एक्स की जगह आप ई ए पुट करेंगे तो ई की पावर ए। तो यहाँ से देखिए लेफ्ट हैंड लिमिट ई की power a, right hand limit e की पावर ए, और पॉइंट पे वैल्यू भी क्या है ई की power a. Hence exponential function is continuous at every real values, यानी कि जो एक्सपोनेंशियल फंक्शन है वो हर एक रियल वैल्यू के लिए क्या रहेगा, कॉन्टिन्यूस रहेगा। उसके बाद देखिए जो लास्ट थ्योरम आपकी रहती है, theorem number nine, composition of function, composition of functions, ये मैं 6.1 के Introduction में करवा चुका हूँ कि अगर दो फंक्शन कंटिन्यूस है, लेट एक एफ है दूसरा जी है, तो उनकी जो कंपोजिशन है एफ ऑफ जी या फिर जी ऑफ एफ, अगर वो एग्जिस्ट करती है दिस मीन्स वो भी क्या होगी, कंटिन्यूस होगी। अब अगर आपने 6.1 के लेक्चर नहीं देखा है तो 6.1 का बेसिक Introduction देखिए, जहाँ मैंने थ्योरम नंबर टू में यही बताया था कि जो कंपोजिशन फंक्शन है वो हमेशा क्या रहते हैं, कंटिन्यूस। अगर एफ और जी कंटिन्यूस है तब, ठीक है, ऐसा नहीं कि भी एफ ऑफ जी सीधा लिख दिया ना एफ कंटिन्यूस है ना जी कंटिन्यूस है तो एफ ऑफ जी भी कंटिन्यूस नहीं होंगे। अगर एफ और जी कंटिन्यूस है दिस मीन्स उनकी जो कंपोजिशन है f of g g of f, या आपने इलेवंथ में भी पढ़ा है ट्वेल्थ में भी आया होगा, तो इस तरीके से जो कंपोजिशन है ये भी क्या रहती है, कंटिन्यूस रहती है।
आज हमने कंप्लीट जो Exercise 6.2 है उसका बेसिक Introduction कंप्लीट किया है, जिसमें हमने नाइन Theorems पढ़ी, Continuity on the interval पढ़ा और थोड़ी सा हमने रिवाइज भी किया था कि कंटिन्यूस फंक्शन मैंने आपको क्या बताया था, Continuity एट ए पॉइंट क्या थी, Continuity एट ए interval क्या थी। उसके बाद ये Theorems. अब ये जो Theorems हैं ये बेस है Exercise 6.2 का। अब कुछ Theorems ऐसी हैं जिनका डायरेक्ट रिजल्ट यूज होगा, जैसे आइडेंटिटी फंक्शन, कोंस्टेंट फंक्शन। कुछ Theorem ऐसी हैं जो आपसे प्रूव करनी भी आएगी। अब जैसे मैंने कोसाइन फंक्शन को कंटिन्यूस प्रूव किया और आपको बोला था कि आप साइन फंक्शन को कंटिन्यूस प्रूव करें, ये sine function as it is हो सकता है आपके क्वेश्चनों में भी हो Exercise 6.2 में कि prove that sine function is a continuous function. तो आज के वीडियो में फिलहाल इतना ही, देखते रहिए Defacto classes.